Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। Today we have selected test number 170। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर 170 है। इस पर बात करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पोषण या Nutrition से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए जो अक्सर Exams में पूछे जाते हैं। कुछ पॉइंट आपके लिए नए होंगे, उन्हें भी समझेंगे। कई फैक्ट यहाँ पर डिफरेंट लिए गए हैं, उन्हें उनके बारे में जानेंगे क्या है, और कुछ चीज़ें आपकी रिविजन्स के लिए रखे गए हैं, कुछ क्वेश्चन उन्हें भी समझेंगे। ओके, वीडियो को ज़्यादा स्किप ना करें क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। और आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर ये ऑल स्टेट के Nursing Exams के लिए, जैसे कि ऑल स्टेट के CHO, ऑल स्टेट के ANM, GNM exams, staff nurse, BSc nursing, post BSc nursing entrance exam, सभी के लिए हेल्पफुल क्वेश्चन होंगे। Okay, MPPB, VAPIMS, MPNHM, UPNHM, Bihar, Punjab, Chandigarh, Haryana staff nurse, Telangana, Assam, Andhra Pradesh, सभी के लिए समान रूप से army nursing, CRPF nursing, ESIC, MPHW, BFUHS, CRPF, AIIMS, PGI. Okay, चलते हैं अपने क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें फिर अपना आंसर बताएं। Question number first, question number first पे पूछा गया है किस विटामिन की कमी के कारण जीभ पर छाले पड़ जाते हैं। Which vitamin deficiency causes blisters on the tongue. क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट करें अपने आंसर। अपने आंसर ज़रूर आप बताया करें जब भी आपको मौका मिलता है टेस्ट सॉल्व करने का, और जब भी आपको मौका दिया जाता है कि आप अपने आंसर बताएं तो बेहिचक आप अपने आंसर बताया करें, ठीक है। आप हेजिटेट न किया करें, यहाँ से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है जब भी आप अपने आंसर बताते हैं, ठीक है। तो विदाउट हेजिटेशन आप अपने आंसर ज़रूर बताया करें। क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट करें अपना आंसर और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या ऑप्शन सी? किस विटामिन की कमी के कारण जीभ पर या टंग पर क्या होती हैं, छाले पड़ जाते हैं, ब्लिस्टर्स पड़ जाते हैं, ब्लिस्टर हो जाते हैं, ठीक है। विटामिन बी की कमी के कारण ऐसा होता है। किस विटामिन की कमी के कारण? विटामिन बी की कमी के कारण। By the way vitamin B complex की वजह से ऐसा होता है। बाय the way किसकी वजह से होता है? विटामिन बी कम्प्लेक्स की वजह से ऐसा होता है। मान लो कि आपके Exams में विटामिन बी कम्प्लेक्स को डिफाइन किया गया, ऐसे किया गया कि विटामिन बी वन की कमी के कारण ऐसा होता है, या बी टू की कमी के कारण ऐसा होता है, या बी सिक्स की कमी के कारण ऐसा होता है, ठीक है, या बी ट्वेल्व की कमी के कारण ऐसा होता है। तब आपका मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर होगा ना कि जो ब्लिस्टर्स हो जाते हैं, जीभ पर छाले पड़ जाते हैं, वो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण ऐसा होता है। किसकी कमी के कारण? मोस्टली जो मोस्ट, वैसे तो सभी विटामिन जो बी के सारे रूप होते हैं ना, वो सभी हेल्पफुल होते हैं, या छाले ना पड़े, या यूँ समझे कि विटामिन बी जो कम्प्लेक्स होता है उसमें बी वन बी टू ये सभी आ जाते हैं, ठीक है। तो विटामिन सभी जो बी वन के सारे टाइप्स हैं ना, इनका सभी का प्रभाव पड़ता है, जीभ पर छाले पड़ जाते हैं या कमी हो जाती है। लेकिन जब आपसे मुख्यतः पूछ लिया जाए, मेनली या मुख्यतः रूप से आंसर पूछ लिया जाए, डिफाइन करके vitamin A, vitamin C, vitamin B six, vitamin B two, vitamin B twelve, तब आपका आंसर जो होगा विटामिन बी ट्वेल्व होगा। मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है विटामिन बी ट्वेल्व होगा। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। यहाँ पर देख सकते हैं आप बी कम्प्लेक्स भी लिखा हुआ है और बी ट्वेल्व भी लिखा हुआ है। जब भी आपसे डिफाइन, डिफाइन कर दिया जाए सेपरेट रूप से या सेपरेटली आपसे आंसर पूछ लिया जाए तब आप विटामिन बी ट्वेल्व बताएंगे, वरना आपसे ज़्यादातर एग्जाम्स में यही पूछा जाता है और पूछा भी गया है विटामिन बी की कमी के कारण ऐसा हो जाता है, ठीक है, या यूँ कहे vitamin B complex. कम, बी कम्प्लेक्स का मतलब होता है इसमें बी वन बी टू ये सारे विटामिन आ जाते हैं, लेकिन जब मेनली बात करेंगे तो विटामिन बी ट्वेल्व कहेंगे, ओके, इसकी वजह से ज़्यादातर ऐसा होता है। क्वेश्चन नंबर टू है आपकी स्क्रीन पर, पढ़े फिर आंसर बताएं। Question number two, vitamin B nine की कमी से कौन सा एनीमिया हो सकता है? Which anaemia can be caused by vitamin B nine deficiency? According to option you have to select the answer. क्या है इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? ऑप्शन सी मेगलोब्लास्टिक एनीमिया, ठीक है, मेगलोब्लास्टिक एनीमिया जो है मुख्यतः विटामिन बी नाइन की के विटामिन बी नाइन की कमी के कारण ऐसा होता है, ठीक है, विटामिन बी नाइन की कमी के कारण ऐसा होता है, ठीक है। यहाँ पर डिटेल्स में से थोड़ा इन्हें समझ लें पॉइंट्स को, फिर इसके बाद बात करते हैं। जैसे कि मान लो आपसे पूछ लिया गया जो मेगलोब्लास्टिक एनीमिया ये किसकी कमी के कारण होता है, तो जब भी विटामिन बी नाइन और बी ट्वेल्व दोनों दिए हों, ठीक है, तब आपका आंसर विटामिन बी नाइन होगा, ठीक है, विटामिन बी नाइन होगा। मान लो कि विटामिन बी नाइन नहीं दिया गया तब आपका hundred percent answer vitamin B twelve सही होगा, ठीक है, क्या होगा? विटामिन बी ट्वेल्व सही होगा। वैसे तो जो विटामिन बी ट्वेल्व होता है इसकी वजह से पर्नीसियस एनीमिया हो जाता है, क्या? पर्नीसियस एनीमिया। लेकिन कहीं कहीं पर क्या हुआ है, डिफाइन किया गया है जो पर्नीसियस एनीमिया है, मेगलोब्लास्टिक एनीमिया है, इसको कहीं कहीं पर विटामिन बी ट्वेल्व की वजह से ही माना गया है, विटामिन बी ट्वेल्व की वजह से ही ऐसा माना गया है। लेकिन जब भी आपसे सेपरेटली पूछा जाए और ये दोनों ऑप्शन में हो तो मेगलोब्लास्टिक के लिए आप बी नाइन आंसर मार्क करेंगे और पर्नीसियस एनीमिया, पर्नीसियस एनीमिया के बारे में मैंने कई बार बताया, पिछले एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया है एनएचएम में, पर्नीसियस एनीमिया किसकी कमी के कारण हो जाता है, किस विटामिन की कमी के कारण, तो बी ट्वेल्व की कमी के कारण ऐसा हो जाता है। मान लो कि बी नाइन नहीं दिया गया, बी नाइन नहीं दिया गया तो फॉलिक एसिड मिलेगा या फोलासिन मिलेगा, क्योंकि ये क्या है, इनके केमिकल नेम है, ठीक है, इनके ये केमिकल नेम है। मानो कि ये भी नहीं दिखा, ये क्या नाम फॉलिक एसिड या बी नाइन नहीं लिखा, तो मेगलोब्लास्टिक के लिए और पर्नीसियस एनीमिया दोनों के लिए आंसर बी ट्वेल्व मार्क करेंगे। तो इसलिए आपको जो लिखना चाहिए आंसर ऐसे लिख लें आप, ठीक है, megaloblastic anaemia is equal to B nine और, अ, विटामिन, और फिर लिखना pernicious anaemia is equal to B twelve, और इसके इन दोनों के इज इक्वल टू में बी नाइन बी ट्वेल्व दोनों एंड लगा के लिख लेना, ठीक है, क्योंकि ये, अ, कई जगह क्या है इनके बारे में भी डिफाइन किया गया है कि जो मेगलोब्लास्टिक एनीमिया और पर्नीसियस एनीमिया होता है वो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण ऐसा होता है, लेकिन इन दोनों में से कोई की, इन दोनों में से किसी की कमी के कारण ये हो सकता है, ठीक है, पर्नीसियस भी हो सकता है, मेगलोब्लास्टिक हो सकता है, तो इसलिए इन दोनों विटामिन में ज़्यादा डिफरेंट नहीं बताया गया, ठीक है, इन दोनों की कमी के कारण ऐसा बताया गया। लेकिन जब भी एग्जाम्स में मिलेगा तो आपको एक ही मिलेगा, जब अलग-अलग मिलेगा तो मैंने आपको बता दिया है कि अगर मेगलोब्लास्टिक पूछा जाएगा तो आप बताएंगे बी नाइन, पर्नीसियस पूछा जाएगा तो बी ट्वेल्व बताएंगे, ओके। तो उम्मीद करते हैं आप समझ चुके होंगे जो बात मैं बताना चाहता था, ठीक है।
बाकी दोनों की कमी के कारण ये एनीमिया हो सकता है, मेगलोब्लास्टिक भी पर्निसिया, पर्निशियस एनीमिया, ठीक है, दोनों की कमी के कारण विटामिन बी नाइन और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण ऐसा हो सकता है या होता भी है, ठीक है। जब ये सेपरेट पूछा जाएगा तो बता दिया मैंने, ओके। इस हिसाब के आपको एग्जाम्स में आंसर click करना चाहिए अपना जो राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन पढ़ें आप, फिर आंसर बताएं। शरीर में प्रोटीन की मात्रा मापने के लिए किसका स्तर जांचना आवश्यक है? Which level is required to measure the amount of the protein in the body? क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो आप सिलेक्ट करें इसमें। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। क्या? Option B nitrogen. Nitrogen protein का स्तर जब भी बॉडी में चेक किया जाता है तो नाइट्रोजन की मात्रा का पता लगाया जाता है, ठीक है, कि नाइट्रोजन की मात्रा बॉडी में कितनी है, ओके। एक मैं आपको साधारण से एग्जाम्पल के रूप में समझाता हूँ। आप आ, कभी भी जो खेत होते हैं, फील्ड होते हैं, इनमें जो फसल होती है, ठीक है, जैसे कि मान लो कि कोई भी फसल से बोई जाती है, गेहूँ, चावल की या और भी कई फसल होती है, आपने देखा होगा इसमें नाइट्रोजन डाला जाता है। क्या डाला जाता है? नाइट्रोजन। आपको ऐसे बताया जाता है कि नाइट्रोजन खाद डाली गई है। क्या? नाइट्रोजन खाद डाली गई है या नाइट्रोजन इस पर डाला गया है, ठीक है। तो ये जो नाइट्रोजन डाली जाती है ना, तो नाइट्रोजन पौधों के लिए एक रूप से क्या होता है, एक प्रकार का प्रोटीन होता है। क्या होता है? एक प्रकार से प्रोटीन होता है। कई सारे नाइट्रोजन मिलके ही प्रोटीन बनते हैं, या यूँ कहो कि नाइट्रोजन से ही प्रोटीन बनता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि जिस खेत में डाला जाता है तो उसके खेत के जो प्लांट होते हैं, क्या उसके खेत के जो प्लांट होंगे वो क्या होते हैं, बहुत हरे भरे हो जाते हैं, ठीक है। और ये पौधों की ग्रोथ के लिए ऐसा किया जाता है, पौधों की ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के ऐसे डेवलपमेंट के लिए ऐसा किया जाता है। आपको पता होगा बच्चों को जो प्रोटीन दी जाती है या जो भी यंगर एल्डर जो भी लेते हैं, जो व्यक्ति प्रोटीन लेते हैं, हम भी लेते हैं, सब लोग लेते हैं, तो वो इसीलिए ज़्यादातर प्रोटीन का जो इस्तेमाल किया जाता है ताकि उनका जो बॉडी डेवलपमेंट है या ग्रोथिंग है वो अच्छा हो सके और उनको आ, उनका जो बॉडी अच्छे से जल्दी जल्दी ग्रोथ कर सके, ठीक है। इसीलिए जो प्लांट होते हैं इनमें खाद डाली जाती है नाइट्रोजन के रूप में। जो पौधों में नाइट्रोजन डाली जाती है, नाइट्रोजन का मतलब होता है कि उनको प्रोटीन दी गई है। क्या? उनको प्रोटीन दी गई है, ठीक है। Nitrogen is a types of the proteins, okay. या यूँ कहो कि जो नाइट प्रोटीन होता है ये नाइट्रोजन से मिलकर बनता है, ओके। साफ साफ बातों में आप इतना ही ध्यान रखें, जो नाइट्रोजन होता है, जो प्रोटीन्स के पार्टिकल्स होते हैं या प्रोटीन जो बनता है उसमें जो अहम रोल होता है वो नाइट्रोजन का होता है, ओके। और खेतों के लिए, खेतों की वृद्धि के लिए जो पेड़ पौधे होते हैं इसमें ताकि अच्छा अनाज पैदा हो और पेड़ पौधे ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ कर सके, डेवलप कर सके, इसके लिए भी नाइट्रोजन डाला जाता है। तो आपको ध्यान रखना है ये ग्रोविंग का काम करता है नाइट्रोजन या प्रोटीन, ओके, क्योंकि बात दोनों सेम ही है, ओके। उम्मीद करते हैं समझे होंगे आप। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, पढ़े फिर आंसर बताए। क्वेश्चन नंबर चार, बायोटीन क्या है? What is biotin? यहाँ पर जैसा ऑप्शन दिए गए इसी में हिसाब से सिलेक्ट करना है। राइट आंसर क्या है? बायोटीन।
ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। विटामिन है, क्या है? विटामिन, बायोटीन एक प्रकार का क्या है? विटामिन है। कौन सा विटामिन है? विटामिन बी सेवन है। कौन सा? विटामिन बी सेवन को बायोटीन कहा जाता है। आपको पता होगा जो बाल झड़ जाते हैं, हेयर लॉसेस होते हैं, क्या हेयर लॉसेस होते हैं, बाल झड़ने लगते हैं लोगों के, तो ये किस कमी के कारण होता है? Vitamin B seven, vitamin B seven की कमी के कारण ऐसा होता है, क्योंकि इसी को बायोटीन कहा जाता है। ओके, ये विटामिन है, बाकी जो ऑप्शन दिए गए वो सारे गलत हैं। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर फाइव, पढ़े फिर आंसर बताएं। Question number five, question number five पे पूछा गया शरीर में कैल्शियम का सर्वाधिक भाग कहाँ एकत्रित होता है? Where does most of the calcium accumulate in body. Accumulate का मतलब होता है कि स्टोर कहाँ हो, स्टोर कहाँ होता है, स्टोरिंग मतलब होता है एमास करना या कलेक्ट करना या स्टोरिंग, ठीक है, ये मतलब होता है। इसके सिनोनिम्स बताया आपको मैंने। तो क्या शरीर में कैल्शियम का जो सर्वाधिक भाग एकत्रित होता है वो कहाँ होता है? जैसा कि ऑप्शन दिए गए इन्हीं में से आपको आंसर सेलेक्ट करना है, राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्या? ऑप्शन डी बोन। बोन में जो कैल्शियम होता है सबसे ज़्यादा मात्रा में एकत्रित होता है या स्टोर होता है या एक्यूमुलेट होता है, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और यहाँ पर ऑप्शन जो बी मेंशन है ना, तीत या तूत या तीत, अपने हिसाब से समझ लेना, तीत इसका प्लुरल फॉर्म है, मतलब दांतों में, और तूत मतलब होता है दांत, ठीक है, तो हमेशा प्लुरल के लिए बात करेंगे, ज़्यादातर प्लुरल यूज करके बात करते हैं। तो यहाँ पर जो कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा एकत्रित होती है वो दोनों में एकत्रित होती है, किसमें? हड्डियों में मतलब बोन में और तीथ, दोनों में ये एकत्रित होती है। इनका जो पार्ट होता है 99% जो कैल्शियम होती है, 99% जो भी आप कैल्शियम इंटेक करते हैं या लेते हैं खाते हैं, ठीक है, तो उसमें 99% जो कैल्शियम एक्यूमुलेट होगी या स्टोर होती है वो दांतों और बोन में होती है, ठीक है, दांत और बोन में होती है। 1% जो कैल्शियम होती है वो ब्लड सेल्स मसल्स इनमें एकत्रित हो जाती है, स्टोर हो जाती है। एक परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट दांत और बोन्स पे एकत्रित हो जाती है। आप सोच रहे होंगे मैंने दांत आंसर क्यों नहीं मार्क किया, मैंने दांत जो तीथ है ऑप्शन बी क्यों नहीं मार्क किया? मैंने इसलिए मार्क नहीं किया, जो दांतों की संख्या होती है ना आपके, आ, आपके जो फेस पे, जो आपके माउथ पे दांतों की संख्या होती है ना, ये टोटल थर्टी टू होती है एक एडल्ट में। कितने होते हैं? बत्तीस होते हैं, ठीक है, बत्तीस दांत होते हैं। और जो बत्तीस दांत हैं तो ये कोई ज़्यादा नंबर्स नहीं है, ये कोई ज़्यादा नंबर्स नहीं है, क्वांटिटी भी इनकी कम है, ठीक है। जो बोन्स होती है बॉडी में, ये आपकी पूरा जो स्ट्रक्चर है आपका पता होगा, ये ढांचा जो बना है आपका पूरा, ये बोन्स से मिलके बना है। किससे मिलके बना है? बोन से, हड्डियों से मिलके बना है ये पूरा ढांचा, ठीक है, बोन्स। तो इसलिए जो क्वांटिटी के हिसाब से बात करेंगे ना, तो सबसे ज़्यादा मात्रा में जो कैल्शियम एकत्र होगी ना, और ज़रूरत भी ज़्यादा पड़ेगी तो बोन को पड़ेगी ना, हड्डियों को पड़ेगी ना, अस्थि को, ठीक है। दांतों के लिए तो ठीक है, दांतों को भी इसकी कैल्शियम की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन दांत तो केवल माउथ भर में पाए जाते हैं ना, इसलिए क्वांटिटी के हिसाब से सर्वाधिक कहाँ पर एकत्रित होता है, तो सबसे ज़्यादा एकत्रित होता है अस्थियों में, दांतों में, क्योंकि जो बॉडी का पूरा स्ट्रक्चर्स बना होता है ना, ये कंकाल जो बना होता है मानव का पूरा कंकाल, ये पूरा किसके बना होता है, ये अस्थियों से या बोन से मिलके बना होता है, इसलिए बोन राइट आंसर होगा, ठीक है। बाय the way मान लो कि आपको एग्जाम्स में दोनों मिल जाएं, क्या टीथ बोन दोनों मिल जाए और आंसर में ऑप्शन में आपको बोथ मिल जाए, क्या बोथ मिल जाए या दोनों मिल जाए, तब आपका आंसर बोथ वाला सही होगा, क्योंकि दांतों और दांतों और हड्डियों या अस्थियों के निर्माण के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है, ठीक है। दांतों और अस्थियों और या हड्डियों के निर्माण के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होगी, तब इसलिए इसी में सबसे ज़्यादा मात्रा में स्टोर होगा। लेकिन जब इस तरह ऑप्शन हो जैसा कि मैंने क्वेश्चन उठाया है, ठीक है, जैसे कि मैंने क्वेश्चन लिया है, तब आप आंसर हमेशा बोन मार्क करेंगे, क्योंकि जो दांतों की संख्या होती है ट्वेंटी एट होती है और ये केवल माउथ में पाए जाते हैं आपके, ये ये माउथ में केवल बत्तीस दांत, किसी के अट्ठाईस, तीस, बत्तीस ऐसे ही दांत पाए जाते हैं, ठीक है। बाकी जो पूरा बॉडी का स्ट्रक्चर बना होता है ना, आपको पता होगा कि पूरा बॉडी कंकाल से मिलकर बना होता है, मतलब हड्डियों से मिलकर बना होता है, इसलिए इनका नंबर या क्वांटिटी ज़्यादा होती है। तो ओके, समझ गए होंगे हमारी बात जो कहना चाहते थे हम, समझ गए। यहाँ पर देख सकते हैं आप, वही बात मेंशन है जो मैंने बताई आपको नोट पर। 99% कैल्शियम है store in bones and teeth, ठीक है, लेकिन ये कम मात्रा में होते हैं, थोड़े से होते हैं, और इनका क्वांटिटी मतलब इनका नंबर्स भी ज़्यादा होता है, नंबर्स के हिसाब से भी बोन ज़्यादा होती हैं, और मात्रा के हिसाब से मतलब वजन के हिसाब से या साइज के हिसाब से भी ये ज़्यादा होती है, इसलिए जो ज़्यादा चीज़ होगी वो इसी में स्टोर होगी ना कैल्शियम की बोन्स पे। और ज़रूरत, लेकिन दांतों और हड्डियों के विकास के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है। एक परसेंट जो कैल्शियम होती है वो स्टोर होती है ब्लड में, मसल्स में, सेल्स में, ओके, और भी फ्लूइड व्लूइड वगैरह में हो जाती है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पढ़े फिर आंसर बताए। क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पर पूछा गया है एक सामान्य व्यक्ति को प्रतिदिन कितनी मात्रा में सोडियम की आवश्यकता होती है, ठीक है। सोडियम का जो सिंबल होता है केमिकल्स में Na होता है, क्या Na होता है, और ये प्लस में होता है। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम्स में, एम्स में पूछा गया था, जो सोडियम होता है ये ऋणायन होता है कि धनायन होता है कि दोनों होता है, ठीक है। तो ये धनायन होता है, Hindi में ध्यान रखिए धनायन, और इसको ध्यान रखना है आपको क्योंकि इस पर क्या होता है प्लस चार्ज लगता है। क्या लगता है, प्लस चार्ज लगता है। क्यों लगता है अब बता दें थोड़ा सा। यहाँ पर जो इसका जो परमाणु क्रमांक होता है, एटॉमिक नंबर होता है, वो इलेवन होता है, ठीक है। जब इसका जब इसकी क्लास में इलेक्ट्रॉन्स रखे जाते हैं ना, टू एट वन के हिसाब से रखे जाते हैं। जो एक इलेक्ट्रॉन होता है ये क्या करता है, त्याग देता है। तो त्याग देता है मतलब दे देता है, देना देता वही है जो धनी व्यक्ति होगा या धनायन होता है, ठीक है, देता वही है जो धनी व्यक्ति होता है, इसलिए प्लस का सिंबल एन ए पे लग जाता है। एन ए मतलब होता है सोडियम, ठीक है, एन ए पे लग जाता है। इसलिए टोटल जो इसमें एटॉमिक नंबर होते हैं, जो परमाणु क्रमांक होता है वो ग्यारह होता है, ठीक है। तो इनका जो रखने का क्रम है बताएंगे कभी किसी दिन इनके बारे में भी दूसरे चैनल्स पे कि केमिस्ट्री जब पढ़ाएंगे, ठीक है। दो आठ एक, ओके। तो इसलिए एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर देता है, त्याग देता है। तो जैसे कि आपने आपको मैंने कई बार बताया है एन ए सी एल, तो सोडियम ये सी एल के साथ ही क्यों अभिक्रिया करता है, ठीक है। तो सी एल का जो परमाणु क्रमांक होता है वो सत्रह होता है, तो इसके लिए दो आठ सात की जरूरत पड़ती है। कितने, दो आठ सात। तो इसको अपनी क्लास फिल करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, कितनी, एक इलेक्ट्रॉन। तो एक इलेक्ट्रॉन इसको सोडियम से मिल जाता है, किससे, सोडियम से मिल जाता है Na, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन ये त्याग कर देता है। तो जो Na होता है, Na और C L, C L minus हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा। तो जब ये प्लस माइनस हो जाएगा, आपको पता है प्लस माइनस से हर चीज़ चलती है, ठीक है, तो इसीलिए मिलकर बन जाता है एन ए सी एल। तो इस प्रकार ये सब नमक का निर्माण हो जाता है, किसका, साल्ट का निर्माण हो जाता है। ओके, आप समझ गए होंगे आप, इसी प्रकार से ये साल्ट बनता है। ओके, हो सकता था ये किसी और से क्रिया कर लेता, लेकिन इसको जरूरत केवल एक ही इलेक्ट्रॉन की थी। कभी समझाएंगे, केमिस्ट्री जब पढ़ाएंगे आपको अच्छे से आ जाएगा ये सभी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़े आप। एक समान व्यक्ति को प्रतिदिन जो सोडियम की जरूरत होती है वो लगभग में कितनी होती है? लेस देन, ये लिखा है फाइव ग्राम, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। लेस देन फाइव ग्राम के आसपास इसको जरूरत पड़ती है। इससे कमी लेना है, डब्ल्यू एच ओ रिकमेंडेड करता है, इससे ज़्यादा नहीं खाना है आपको। जो डब्ल्यू एच ओ रिकमेंडेड करता है ना, जो डब्ल्यू एच ओ बताता है कि आपको लेस देन फाइव ग्राम से कमी आपको हमेशा लेना है, पाँच ग्राम से कमी लेना है। और जो एक टीस्पून होता है, डब्ल्यू एच ओ कहता है जो एक नॉर्मल पर्सन को ज़रूरत होती है, एक नॉर्मल पर्सन को ज़रूरत होती है सोडियम की, वो तो लगभग ज़रूरत होती है वन टी एस पी। कितना? वन टी एस पी, मतलब वन जो टी स्पून होता है इसकी ज़रूरत होती है। ये लगभग चार या पाँच ग्राम के आसपास होता है, ठीक है, इतनी ज़रूरत पड़ती है। अगर इसको एम जी में बात करेंगे तो एक जो टीस्पून होता है ये two thousand three hundred M G के आसपास होता है, मतलब तेईस सौ मिलीग्राम के आसपास ज़रूरत होती है। अगर इसको हम उस पर चेंज करेंगे, ग्राम में चेंज करेंगे, टू पॉइंट थ्री ग्राम आ जाएगा, लगभग ढाई ग्राम के आसपास, ढाई से मतलब ढाई से तीन ग्राम, मतलब दो से तीन ग्राम या चार ग्राम के आसपास ही। इसीलिए कहा गया है ऑप्शन सी पाँच, लेस देन फाइव ग्राम, पाँच ग्राम से कमी की ज़रूरत होती है, कमी लेना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा लेने से आपको पता है इसकी कई हानियाँ होती हैं, ब्लड बीपी हाई हो जाता है और हार्ट स्ट्रोक हो जाता है, हार्ट अटैक, हार्ट में कई डिसीजेज या कई प्रॉब्लम्स आती है। डब्ल्यू एच ओ इसे रिकमेंड करता है। आज की रिपोर्ट में बताया है डब्ल्यू एच ओ ने कि लोगों को नमक कम खाना चाहिए, नमक और नमक कम खाना चाहिए। इसका मतलब है, उन्होंने बताया कि जो डे हमेशा जो पूरी पॉपुलेशन की जो वर्ल्ड में डेथ होती है लगभग 11 मिलियन के आसपास होती है। कितने? 11 मिलियन के आसपास होती है। उनमें से जो तीन परसेंट हैं वो वो क्या होता है, नमक जो ज़्यादा खाते हैं इसकी वजह से उनकी मौत हो जाती है। और ख़ासकर इतने जो ज़्यादा व्यक्ति होते हैं, खासकर नॉर्थ अमेरिका से ऐसे व्यक्ति होते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी इंडिया से, पाकिस्तान से और एशिया से भी ऐसे पर्सनस हैं जिनमें से क्या है जो तीन मिलियन से आती है, तीन मिलियन, ठीक है। तीन मिलियन का मतलब है तीस लाख, एक million is equal to ten lakh, okay. तो तीस मिलियन के आसपास लोग क्या, सॉरी तीस लाख के आसपास लोग खत्म हो जाते हैं जो ज़्यादा नमक खाते हैं, मतलब पाँच ग्राम से ज़्यादा नमक का सेवन करते हैं। इसलिए डब्ल्यू एच ओ रिकमेंड करता है कि किसी भी पर्सन को पाँच ग्राम से ज़्यादा नमक नहीं खाना चाहिए। अगर एवरेज बात करें तो वन टी एस पी लेना चाहिए। वन टी एस पी का मतलब वो वन टी एस पी का मतलब एक टेबल, सॉरी, टी स्पून के बराबर उसे नमक खाना चाहिए। अगर एवरेज में बात करेंगे तो तेईस सौ मिलीग्राम, तेईस।
सौ एम जी, ठीक है, कई बुकों में ये गलत दिया गया है तो इसे ध्यान रखें, तेईस सौ एम जी या उनका ऑप्शन ऐसा होना चाहिए टू पॉइंट फाइव ग्राम, इतना ही एक एवरेज पर्सन के लिए ज़रूरत होती है। ओके, उम्मीद करते हैं समझे होंगे आप ये सभी पॉइंट। यहाँ पर देख सकते हैं वही बात मेंशन है यहाँ पर, एक एवरेज के लिए, एक एवरेज पर्सन के लिए डेली जो कंज्यूमिंग होता है ना साल्ट का, और साल्ट व्यक्ति इस वजह से ज़्यादा खा जाता है क्योंकि जो ये क्या नाम सोडियम ज़्यादा ले ले, सोडियम ज़्यादा मिल जाता है, क्योंकि वो क्या होता है सबके यहाँ हर एक भोजन में नमक डाला जाता है, इस वजह से साल्ट की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। और भी जो आप चिप्स, क्रैक्स वगैरह या फिंगर्स वगैरह कुछ भी खाते तो आपको देखा होगा उसमें एन ए सी एल डाला जाता है, मतलब नमक डाला जाता है। ओके, तो और ज़रूरत भी नमक की ज़्यादा होती है बॉडी की। क्यों ज़्यादा होती है? क्योंकि ये जो नमक होता है सोडियम, सोडियम, ठीक है, सोडियम पसीने के माध्यम से बॉडी से ये निकल जाता है। पसीना जब भी स्वेटनिंग होती है बॉडी में, पसीने के माध्यम से, टॉयलेट के माध्यम से, ठीक है, तो इसके माध्यम से ये बॉडी से मतलब एग्जैक्ट हो जाता है, इस वजह से ज़्यादा ज़रूरत होती है। ओके, तो आप देख सकते हैं एक gram is equal to one thousand M G होता है। तो इसी प्रकार से two point two point three के लिए हमने तेईस सौ एम जी लिखा था। ओके, समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पढ़े फिर आंसर बताएं। वयस्कों में विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? What is the disease caused by vitamin D deficiency in adults? क्या है इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? Option C. यहाँ पर एक बात समझें आप, जब भी मान लो कि क्वेश्चन में जैसा पूछा गया है, अगर मान लो कि जैसे ऑप्शन डी पे हमने लिखा है उपयुक्त सभी, मान लो कि उपयुक्त सभी ना लिख के यहाँ पर रिकेट्स लिखा होता, क्या लिखा होता? रिकेट्स, तब आपका आंसर क्या होता? तभी आपका आंसर ऑस्टियोमलेशिया होता। क्यों होता? क्योंकि यहाँ पर पूछा गया एडल्ट पर्सन के लिए। किसके लिए? एडल्ट पर्सन की बात की गई। एडल्टों में जो एडल्ट पर्सन होते हैं उनमें जो विटामिन डी की कमी के कारण जो रोग या डिसीज होता है उसे ऑस्टियोमलेशिया कहा जाता है, ऑस्टियोमलेशिया। और जो बच्चों में या चिल्ड्रंस में जो डिसीज हो जाती है उसे रिकेट्स कहा जाता है। क्या? रिकेट्स। इसमें उनकी जो हड्डियां होती हैं रिकेट्स में मुलायम हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं और बेंट हो जाती हैं, बेंट। तो आपने कई छोटे छोटे बच्चों को देखा होगा, उनके जो पैरों की हड्डियाँ होती हैं वो क्या होती हैं, ऐसे पैर होके ऐसे थोड़े से टेढ़े हो सकते हैं या बेंट होते हैं, ठीक है। तो इसी को कहा जाता है, उनकी हड्डियाँ क्या होती हैं, बेंट हो जाती हैं, टेढ़ी हो जाती हैं, ठीक है। ये रिकेट्स जब बच्चों की बात करेंगे, ठीक है, यहाँ पर वयस्क नहीं लिखा होगा क्वेश्चन पे, अगर और ऑस्टियोमलेशिया रिकेट्स दोनों दिया हो, उपयुक्त सभी लिखा होगा तभी आंसर उपयुक्त सभी वाला गलत होगा, ठीक है। क्यों गलत होगा? वहां पर हमने मेंशन किया और कई बार बताया भी, बच्चों के लिए स्पेशली रिकेट्स डिसीज होती है, बच्चों के लिए स्पेशली रिकेट्स डिसीज होती है विटामिन डी की कमी कारण, और स्पेशली विटामिन डी की कमी कारण जो एडल्ट्स में या वयस्कों में कमी होती है उसको ऑस्टियोमलेशिया के नाम से जाना जाता है, ऑस्टियोमलेशिया के नाम से। इसके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं इसे समझ लेते हैं, ठीक है। क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है इसमें, जो हड्डियाँ होती हैं ऑस्टियोमलेशिया डिसीज में ये वीक हो जाती है। सेम टू सेम लक्षण ऐसे बच्चों के बच्चों में पाए जाते हैं जो रिकेट्स डिसीज जाती है, लेकिन वो डिस्क्राइब नहीं कर पाते, बता नहीं पाते कि उनको क्या क्या प्रॉब्लम्स है, ठीक है। जब बच्चों में, जब ये एडल्ट्स में हो जाता है ऑस्टियोमलेशिया तो उनके जो हड्डियाँ होती हैं वीक हो जाती हैं और उनके जॉइंट्स में या पेन होता है, बोन्स में मसल्स वीकनेस आ जाती है, ये सारी प्रॉब्लम्स आती है विटामिन डी की कमी के कारण। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, पढ़े फिर आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर आठ आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ओके, यहाँ पर पूछा गया विटामिन सी की कमी से होने वाली समस्या है, the problems caused by vitamin C deficiency is, according to option answer select करें आप। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, एफ की जगह यहाँ पर आप डी लिखेंगे, ठीक है, क्या डी लिखेंगे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्यों होगा? यहाँ पर आपको तो एक डिसीज लग रही होगी कि हाँ ये विटामिन सी की कमी के कारण होता है, ठीक है, और आप दूसरा जो तीसरा जो फाइंड कर पा रहे होंगे, दूसरा तो आपको ये पता होगा कि जो वुंड हीलिंग होती है, जो घाव भरते हैं वो विटामिन सी की विटामिन सी की डोजेज दिए जाते हैं, विटामिन सी दिया जाता है कि खाने की सलाह दी जाती है, लिमसी वगैरह दी जाती है ताकि आपके जो घाव हैं या वुंड हैं वो आसानी से जल्दी भर जाएँ, ठीक है। लेकिन आपको एनीमिया प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा होगा कि एनीमिया क्यों मास्टर ने बता दिया हमें, ठीक है। तो इसके लिए मैं ये बता रहा हूँ कि जो एनीमिया है ना, ये मुख्यतः बी ट्वेल्व की कमी के कारण होता है। किसकी कमी के कारण होता है? बी ट्वेल्व की कमी के कारण होता है। या यूँ समझें आप, यूँ समझें आप, या आप इसे ऐसे समझ सकते हैं जो लौ होता है आयरन की कमी के कारण ऐसा होता है। किसकी कमी के कारण? आयरन की कमी के कारण। ये मोटा मोटा आंसर आप समझे पहले, फिर आप समझ जाएंगे जो मैं बात बताना चाहता हूँ। तो जो एनीमिया डिसीज है ये आयरन की कमी के कारण होती है। किसकी कमी के कारण? आयरन की कमी। इसमें जो बॉडी होता है वीक हो जाता है, ठीक है, बॉडी क्या होता है वीक हो जाता है, आरबीसी कम हो जाते हैं और भी कई प्रॉब्लम्स होती है, ब्लड की कमी आ जाती है। एनीमिया का मतलब होता है कि रक्त की कमी हो जाएगी और ये आयरन की वजह से ऐसा होता है। आयरन मतलब होता है लौह तत्व की कमी, कमी हो जाती है। तो एनीमिया जो डिसीज होती है ये लौह तत्व की कमी तब भी होती है जब आप विटामिन सी नहीं ले, ले रहे होते हैं, विटामिन सी नहीं ले रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि जो लौह तत्व होता है ना, आयरन्स है, ये जो आयरन्स है लौह, Hindi में लौह कहा जाता है, आयरन्स है ना जो आयरन, इसको पचाने के लिए, इसको अवशोषण के लिए विटामिन सी की ज़रूरत होती है। किसकी? विटामिन सी के लिए। मान लो कि आपने आयरन तो ले लिया, अगर आप विटामिन सी का सेवन नहीं करते या बॉडी में आप इसको डेली पर्पज पे ज़रूरत होती है, डेली बेसिस पे आपको कुछ खाना चाहिए विटामिन सी, ठीक है। तो जब भी आप आयरन लेते हैं, आयरन की टैबलेट खाते हैं या किसी भी सोर्स से, एनी सोर्स जो भी आप भोजन करते हैं उसमें अगर आयरन मिलता है तो अगर आप आयरन खाते हैं, अगर बॉडी में आपके विटामिन सी की कमी है तो इसका मतलब आपको एनीमिया हो जाएगा, आपको एनीमिया हो जाएगा। क्योंकि जो विटामिन सी है ये अहम रोल प्ले करता है लौह अयस्क के अवशोषण में, मतलब आयरन के एब्जॉर्प्शन में ये अहम रोल प्ले करता है, vital role play in the absorption of the irons. Okay, समझे होंगे आप मेरी बात। तो ये विटामिन सी की वजह से एनीमिया आकर्ष हो जाता है बॉडी में या हो जाता है, ठीक है, क्योंकि विटामिन सी की जब कमी होती है तो बॉडी क्या करता है, आयरन का अवशोषण या आयरन को पचा नहीं पाता, तो इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ओके, समझ गए होंगे हमारी बात जो मैं बताना चाहता था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें फिर आंसर बताएं।
ज़्यादा वीडियो को स्किप ना करें, बहुत ज़्यादा आप दो चार पाँच मिनट इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन आप जो भी डिटेल्स बताता हूँ उसे समझा करें आप, इससे आपका जो समझने की जो समझनदानी है वो मजबूत हो जाएगी, आपका अंडरस्टैंडिंग आपकी बढ़ जाएगी। ओके, भारतीय बच्चों में आ, किस पोषण संबंधित कुपोषण सर्वाधिक पाया जाता है? ठीक है, भारतीय जो बच्चे होते हैं उसमें कौन से Nutrition की कमी के कारण जो मल Nutrition होता है वो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। क्वेश्चन का मतलब ये है, which nutrition related the malnutrition is most common in Indian childrens. क्या है इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है। क्या? ऑप्शन बी, प्रोटीन की कमी भारतीय भोजन में ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। ठीक है, तो जो बच्चों बच्चे होते हैं इसमें जो ज़्यादातर कुपोषण देखने को मिलता है ना इंडिया में खासकर, या एशिया के कुछ ऐसे कंट्री जैसे कि इंडिया के आसपास हैं, मोस्टली मैं अपने इंडिया की बात करूंगा तो यहाँ पर प्रोटीन की कमी के कारण कुपोषण ज़्यादा देखने को मिलता है। ठीक है, क्वेसर का डिसीज हो जाती है, बच्चों के पेट निकल आते हैं, हाथ पैर पतले हो जाते हैं। ठीक है, हाथ पैर क्या होते हैं बच्चों के, क्या होते हैं, पेट निकल आएगा ये, और हाथ पैर पतले हो जाते हैं, बाल ये येलो टाइप के हो जाते हैं, कहीं रेडनेस आ जाता है, कहीं वाइटनेस आ जाता है। ठीक है, तो खड़े खड़े से बाल रहते हैं, ये फ्लैग साइन टाइप दिखने लगते हैं, और ये इंडिया में ये आम बात है। ठीक है, क्योंकि प्रोटीन्स का यहाँ पर ज़्यादा ख्याल नहीं रखा जाता, या यूँ कहें कि यहाँ की अधिकांश आबादी गाँव से है, और जो गांव सिक्सटी सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट के आसपास जो आबादी है वो गांव से है, और फिर जागरूकता भी नहीं है और उनको पता भी नहीं है, और इसका और भी कई फैक्ट हैं, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स भी बहुत है। क्या है, आर्थिक कारण भी है, गरीबी मतलब समझ रहे हैं आप, इसके भी कारण है। ये हमें शर्माना नहीं चाहिए कि हाँ हम लोग ऐसे हैं। ठीक है, वो जो बातें दिखाई जाती है मीडिया में वो डिफरेंट होती हैं, लेकिन जो ज़मीनी हकीकत होती है अपने यहाँ इकोनॉमिकली प्रॉब्लम्स काफ़ी होती है और शिक्षा की बहुत ज़्यादा मात्रा में कमी है। तो जब लोगों को पता ही नहीं होगा कि प्रोटीन क्या है तो क्या समझेंगे कि हमको जो बीमारी है वो किसकी वजह से है। ठीक है, जिनको स्टूडेंट को या जिनके मम्मी पापा को अवेयरनेस होती है, जिनको पता होता है कि प्रोटीन की कमी से क्वेसर डिसीज आती है, फ्लैग साइन हो जाते हैं, बाल मतलब फ्लैग साइन टाइप दिखने लगते हैं, ब्राउन रेडनेस जैसा आ जाता है, हाथ पैर पतले हो जाते हैं, तो उनके मम्मी पापा तो अच्छे से खिला पिला सकते हैं। ठीक है, खिला पिला सकते हैं क्योंकि एजुकेशन है तो उनको पता है, नहीं कुछ तो कुछ तो ऐसे भोजन होते हैं जो जनरली सबको उपलब्ध होते हैं। और कुछ फैमिली में ऐसी कम्युनिटी में ऐसी भी प्रॉब्लम्स होती है जिनको क्या होता है इकोनॉमिक स्टेटस स्टेटस जो होता है उनका ज़्यादा अच्छा नहीं होता, इस वजह से भी मल Nutrition का सामना करना पड़ता है, खासकर प्रोटीन जैसे। और एक question public service commission UPPCS में पूछा गया था कि जो भारतीय भोजन है, जो भारतीय भोजन है, भारतीय जो फूड है या डाइटिंग है, इसमें जो सबसे सर्वाधिक मात्रा होती है किस चीज़ की होती है, इन्हीं में से आपको बताना है किसकी होती है। बता दें हम आपको आंसर, कार्बोहाइड्रेट की भारतीय भोजन में सबसे ज़्यादा मात्रा में रिचेज होता है या रिचेज या एबुडेंट या इनफ मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। भारतीय भोजन में किस चीज़ की सबसे ज़्यादा अधिकता होती है, पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, वो कार्बोहाइड्रेट पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। क्योंकि क्या होता है, यहाँ के लोग ज़्यादातर चावल वावल के वगैरह सेवन करते हैं, या गेहूं में प्रोटीन्स ज़्यादा होता है और चावल में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है और मक्का का सेवन करते हैं, ठीक है। तो मोस्टली क्या होता है, ज़्यादा पॉपुलेशन जो डिपेंड है ना पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में जो डिपेंड है पॉपुलेशन वो राइस पर डिपेंड है। किस पे? चावल पर, ठीक है। और एक बता दें एक बात आपको, एक क्वेश्चन पूछा गया था एसएससी सीजीएल्स में, इसके अलावा भी पूछा गया था एग्जाम्स में, दुनिया में सबसे ज़्यादा कौन सी फसल होती है, खंधान फसल के रूप में सबसे ज़्यादा कौन सी फसल उगाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं राइस। दुनिया में सबसे ज़्यादा जो पैदावार होती है फसल की वो राइस की होती है। किसकी? चावल की। अगर आपसे एशिया में पूछ लिया जाए, भारत में पूछ लिया जाए, तब भी आपका आंसर चावल ही होगा। क्या? राइस। दुनिया में भी और एशिया में भी और इंडिया में भी सबसे ज़्यादा चावल खाया जाता है, ओके। तो इसलिए भारतीय भोजन में जो सबसे ज़्यादा अधिकता होती है वो कार्बोहाइड्रेट की होती है। लेकिन कुछ जो जैसे नॉर्थ अमेरिका वगैरह हो गया, अमेरिका में कई, नॉर्थ अमेरिका में कई कंट्रियाँ आती हैं, यूरोप है, यूरोप में बहुत सारी कंट्रियाँ आती हैं, ठीक है। यूरोप के जितने देश हैं और नॉर्थ अमेरिका के सारे डेवलप्ड हैं। डेवलप्ड मतलब है पूर्ण रूप से विकसित देश है, ठीक है। तो इन लोगों को पता होता है, पढ़े लिखे, एजुकेशन काफ़ी अच्छी है, तो इन लोगों को पता होता है क्या खाना चाहिए, मिनरल्स कितना लेना चाहिए, विटामिन कितना लेना चाहिए, सोडियम कितना लेना चाहिए। तो इसलिए ये लोग चावल का तो इस्तेमाल करते ही हैं, दुनिया में इस्तेमाल तो किया जाता है चावल का, लेकिन ये प्रोटीन की मात्रा भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ, जैसे एग्स खाना, मीट खाना, चिकन खाना, या और भी कई सोर्स होते हैं, पनीर खाना, मी क्या नाम, मिल्क विल्क वगैरह लेना, और भी कई सोर्स होते हैं, ये अपने हिसाब से लेते रहते हैं, क्योंकि एजुकेशन अच्छा है, इकोनॉमिक स्टेटस भी अच्छा है, ओके। तो आप समझ गए होंगे जो दुनिया में सबसे ज़्यादा फसल उगाई जाती है वो कौन सी है, राइस। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम्स में, ठीक है, ध्यान रखना इस क्वेश्चन को, एसएससी सीजीएल्स में और पब्लिक सर्विस कमीशन पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ten number, very very important, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा विटामिन एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में सहायक है? Which one of the following vitamins act as antioxidant and is helpful in increasing immunity? क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है या एंटीऑक्सीडेंट के रूप में जो कार्य करता है विटामिन, वो विटामिन ई होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? Option C is the right answer. Vitamin E ये क्या है, एंटीऑक्सीडेंट के रूप में वेरी वेरी पावरफुल होता है, बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, तो ध्यान रखना है विटामिन ये ई जो मेंशन है ऑप्शन सी पर, ये इसका राइट आंसर है। मान लो कि अगर विटामिन सी भी होता तभी आंसर यही सही होता, क्योंकि ये क्या है, एंटीऑक्सीडेंट है।
ये एंटीऑक्सीडेंट, क्योंकि क्वेश्चन में एंटीऑक्सीडेंट के बारे में बात किया गया है। इम्यूनिटी हमारा विटामिन सी भी बढ़ाता है, इम्यूनिटी, इम्यूनिटी हमारा विटामिन सी भी बढ़ाता है, लेकिन यहाँ पर जो बात मेंशन है ना, ऊपर जो पॉइंट मेंशन है, यहाँ पर एंटीऑक्सीडेंट के बारे में बात किया गया है। तो एंटीऑक्सीडेंट के बारे में जब बात करेंगे ना, तो विटामिन में सबसे पावरफुल होता है एंटीऑक्सीडेंट विटामिन ई। क्या? Vitamin E. ओके, तो उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। और ये इन्फेक्शन से लड़ने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है विटामिन ई। यहाँ पर देख सकते हैं आप, Vitamin E is a powerful antioxidant, it is help body to fight the infection. ये इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। अब सोर्स जान लेते क्या खाना चाहिए आपको, कई बार बताया है, आज फिर समझे। इसके जो रिच फूड होते हैं, जो सोर्स होते हैं, नट्स वगैरह। नट्स में क्या क्या आता है, जैसे कि काजू, बादाम, ये चीज़ें क्या होती है, गरी, आपको पता होगा ये गरी भी क्या होता है, नट्स के रूप में आता है, ठीक है। गरी में या नारियल्स में विटामिन ई काफ़ी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सीड्स, जो बीज होते हैं किसी भी, जैसे कि मान लो तरबूज हो गया, लेमन्स हो गए, और भी जैसे कि अलसी के बीज हो गए, और जैसे कि गेहूं के बीज हो गए, इनमें सब में क्या होता है, ये सीड्स होते हैं, ठीक है। इनमें सब में विटामिन ई पाया जाता है। एक क्वेश्चन पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा गया था, अंकुरित अनाज में, अंकुरित अनाज में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो ऑप्शन था उसका विटामिन ई। कमीशन ने यही आंसर सही माना था, ठीक है। ये 2017 पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। अंकुरित अनाज का मतलब जानते हैं आप? अंकुरित अनाज का मतलब होता है स्प्राउटेड फूड। सब समझ गए होंगे। स्प्राउटेड फूड का मतलब, मतलब ये होता है कि आपने देखा होगा ठेले पे लगाते रहते हैं, हॉस्पिटल्स वगैरह, चौराहे वगैरह में कुछ लोग क्या करते हैं, स्प्राउटेड फूड बेचते हैं। स्प्राउटेड फूड का मतलब होता है कि उसमें दाल होगा, गेहूं होगा, और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की दाल होगी, सलाद होगा, मतलब टमाटर्स वगैरह, प्याज वगैरह डाल के वो क्या करते हैं, दुन्ने में या पत्तल में क्या करते हैं, देते हैं। इसी को स्प्राउटेड फूड कहा जाता है। मतलब कच्चे अनाज देते हैं, जो फूले हुए अनाज होते हैं, जिसमें क्या होता है, उनका अंकुर निकल आता है, ठीक है। इसी को स्प्राउटेड फूड या अंकुरित अनाज कहा जाता है। इसमें विटामिन ई काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, काफ़ी अच्छी मात्रा में पाई जाती है। और जितने प्रकार के ऑयल्स होते हैं प्लांट से जितने बनते हैं, जैसे कि सरसों का तेल वगैरह हो गया, वनस्पति तेल हो गया, इसमें विटामिन ई और ग्राउंड नट, मूंगफली हो गया, इनमें सब में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। ओके, तो समझ गए होंगे जो भी बात बताना चाहता था मैं। क्वेश्चन नंबर आप इलेवन पढ़े, फिर अपना आंसर बताया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नवजात में रक्तस्राव की समस्या का कारण क्या है? What causes of the newborn bleeding problems. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, lack of vitamin K. Vitamin K की कमी। किसकी कमी? विटामिन के की कमी। बच्चों में जो ब्लीडिंग होती रहती है तो इसका जो कारण है वो क्या होता है? लैक ऑफ विटामिन के, मतलब विटामिन के की कमी। विटामिन के की कमी इन्फेंट में ऐसे हो जाती है, मान लो कि मम्मी है उनकी और मम्मी ने ज़्यादा ख्याल नहीं रखा अपना ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी, तो इस वजह से मान लो कि कुछ ऐसे फल या कुछ ऐसी चीज़ें या ऐसे वेजिटेबल्स नहीं इस्तेमाल किए जिसमें विटामिन के पाया जाता है, तो बच्चे में जाहिर सी बात हो जाएगा, क्यों हो जाएगा कि विटामिन के की कमी हो जाएगी, क्योंकि माँ से ही तो उसे मिलता है ना सारा Nutrition. इस वजह से विटामिन के की कमी बच्चे में भी हो देखने को मिलती है और इस वजह से ब्लीडिंग होती रहती है बच्चों में, या ब्लीडिंग के कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है, या किसी वजह से चोट वोट लग जाती है थोड़ी बहुत। तो इसी वजह से क्या होता है, जब न्यू बॉर्न जन्म लेता है, ठीक है, तो उसे विटामिन के का डोज दे दिया जाता है। ओके, समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये लास्ट लिस्ट का क्वेश्चन है पिछले वीडियो का। ओके, सभी लोगों ने सही आंसर दिए थे। H one N one swine flu कहा जाता है इसे। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था जो एच वन एन वन है, या यूँ पूछा गया था क्वेश्चन कि स्वाइन फ्लू को किस नाम से जाना जाता है। ऐसे कई ऑप्शन थे, H five N one, H one S two ऐसे करके थे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना चाहिए एच वन एन वन को स्वाइन फ्लू कहा जाता है। किसको? एच वन एन वन को। इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी। सभी लोगों ने सही आंसर दिए थे, बेहद खुशी हुई थी क्योंकि अब ऐसा लगता है कि आप लोग डेली कुछ ना कुछ पढ़ते रहते हैं, इस वजह से आपको ये रिमाइंड रहता है, याद रहता है, ठीक है। ओसेल्टामिविर ये स्वाइन फ्लू के लिए दी जाने वाली मेडिसिन है, ठीक है। अभी आ, ये कोरोना जो चल रहा है, कोरोना टाइम में भी इसे दिया जा रहा था, क्योंकि क्या ये एंटीवायरल्स है, एंटीवायरल्स है, ठीक है। और स्वाइन फ्लू का मतलब है कि ये क्या होता है, फैलता रहता है, ये हवा के माध्यम से भी फैलता रहता है, इसलिए इसका काफ़ी इस्तेमाल भी किया गया ओसेल्टामिविर का। लेकिन जो मेनली ये दवा है ये किसकी है, स्वाइन फ्लू की है। किसकी? स्वाइन फ्लू की। तो ध्यान रखना है आपको स्वाइन फ्लू के। अगर मतलब ना समझे स्वाइन फ्लू का मतलब क्या बता के चला गया ये टीचर्स, तो हम बता देते हैं। स्वाइन का मतलब होता है सुअर, स्पेलिंग देखें यहाँ पर एस डब्ल्यू I E N, ठीक है। इसका मतलब होता है क्या, सुअर। जहाँ पर सुअरों का एरिया होता है, जिस एरिया में सुअर ज़्यादा होते हैं, टहलते रहते हैं, क्योंकि आपको पता होगा उनका रिलेशन जो होता है काफ़ी गंदगी से होता है, तो इस वजह से ये लक्षण देखने को मिलते हैं स्वाइन फ्लू के, ठीक है। ये लक्षण देखने को मिलते हैं, इसीलिए स्वाइन का मतलब होता है, हमेशा इसी से डिफाइन किया जाता है swine flu S W I N E, इसका मतलब होता है सुअर, ठीक है। ये सुअरों के माध्यम से फैलने वाली बीमारी होती है। और भी कई काजेज हैं, कई कारण है, लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए जो मैंने बताया, ये सुअरों के माध्यम से ज़्यादातर फैलती है, ठीक है। जिन जिन रिहायशी एरियो में सुअरों का ज़्यादा आना जाना होता है, जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर स्वाइन फ्लू के ज़्यादा चांसेज होते हैं होने के, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना चाहिए जो स्वाइन फ्लू के लिए मेडिसिन ड्रग्स ऑफ चॉइस है जो दी जाती है, ओसेल्टामिविर होती है, ओके। और ये अभी पिछले एन एच एम एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये आपके लिए है, इसका आंसर आपको बताना होगा। क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे पूछा गया है, एक साधारणतया साधारणतया एक भारतीय वयस्क को प्रतिदिन कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? How much energy does an Indian adult normally need per day? Per day के हिसाब से उसे कितनी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, कैलोरी में यहाँ पर मेंशन है, ठीक है। आप लोगों ने कई जगह या कई बुकों में देखा होगा किलो कैलोरी अभी भी लोगों ने बहुत जगह टाइप कर रखा है, ठीक है, जो कि के हटा देना चाहिए, ठीक है। के गलत है, ठीक है, के नहीं होता, किलो कैलोरी नहीं होता, ओनली कैलोरी में होता है। किसमें होता है? कैलोरी में, सी ए एल लिखा होगा या Hindi में लिखा होगा कैलोरी लिखा होगा, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन दिख रहे होंगे आपको, शायद, या जूम कर देता हूँ, आप क्वेश्चन को पढ़ लें अच्छे से। यहाँ पर पूछा गया एक जो भारतीय होता है साधारणतया जो नॉर्मली काम करने वाले होते हैं छोटा मोटा या डेली पर्पज़ के जो व्यक्ति होते हैं छोटा बहुत काम करते हैं, उनके लिए जो ज़रूरत होती है कैलोरी की, उन्हें कितनी डेली बेसिस पे ज़रूरत होती है। इसमें आपको बताना है एक वयस्क पूछा गया, किसके लिए, एडल्ट के लिए। हो सकता है आप कहीं चिल्ड्रंस का डाटा दे दें, लेकिन आप ध्यान रखना है एडल्ट के बारे में बात की है। और इसका आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर बताना है इनमें से जो ऑप्शन दिए गए, जो सबसे उपयुक्त आंसर है वो आपको बताना है। ओके, ये एनसीईआरटी क्लास नाइन का क्वेश्चन है और ये क्लास नाइन का मैंने इसलिए बताया क्योंकि मैं एनसीईआरटी भी पढ़ाता हूँ, इस वजह से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। उसमें ये एग्जैक्ट आंसर में दिया गया एनसीईआरटी में, ठीक है। बाकी ये नर्सिंग का क्वेश्चन और एग्जाम्स में पूछा भी गया है, और ये इसके अलावा भी कई अदर अदर बोर्ड एग्जाम्स में डिफरेंट डिफरेंट टाइम I S C, C B S E, UP board में भी पूछा जा चुका है। नॉर्मली जो ज़रूरत होती है पर डे एक इंडियंस को, वो एक वयस्क को कितनी कैलोरी की ज़रूरत होती है एवरेज में, ठीक है। अधिकतम कितनी भी कम ज़्यादा ले सकता है वो उसका इकोनॉमिकल स्टेटस डिपेंड करता है या उसका डेली बेसिस पे जो कार्य क्षमता है वो उस पर डिपेंड करती है। लेकिन यहाँ पर आपको नॉर्मली बताना जो इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है। क्वेश्चन आप पढ़ लेना फिर से और देख लेना, ये क्वेश्चन ये है आपके स्क्रीन पर, ठीक है। तो आप इसे पॉज कर लेना, देख लेना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना। आप लोग लाइक नहीं करते और ना अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं, हो सके तो शेयर किया करें, थोड़ा सपोर्ट किया करें हमें, ताकि हमारा भी मन लगे, ज़्यादा व्यू आए तो हमें भी अच्छा लगेगा पढ़ाने में। तो इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है कि ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब किया करें। डेली मैं एक टेस्ट सीरीज अपलोड करता हूँ जो आपके नॉलेज के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और किसी भी competitive Exams के लिए, आप कोई भी competitive Exams की तैयारी करें नर्सिंग में, किसी भी competitive Exams के लिए आपके लिए उसके लिए रामबाण सिद्ध होगा, ठीक है। क्योंकि हम आपको ज़्यादा बकवास नहीं पढ़ाते, खासकर उसी पर हमारा फोकस रहता है जो एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जिस जिस प्रकार से पूछे जा सकते हैं इन फ्यूचर, ठीक है। उसके बारे में हम आपको डिटेल्स में बताते हैं तो आपको, आपको लक्ष्य भेदने में ज़्यादा आसानी हो, ठीक है। ज़्यादातर क्वेश्चन ये पूछे गए क्वेश्चन होते हैं और कुछ क्वेश्चन हमारे रिसर्च के भी होते हैं जो हम इन्हें देखते हैं कि एग्जाम्स में किस किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस किस प्रकार से अलग अलग डिपार्टमेंट में नर्सिंग के अलावा भी पूछे जा चुके हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि ये क्वेश्चन नर्सिंग में आ रहा तो दूसरे डिपार्टमेंट में नहीं है, नहीं, ये बात गलत है, ठीक है। हमेशा क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं और आते जाते रहते हैं, ठीक है। इस डिपार्टमेंट में आए तो दूसरे में भी ज़रूर आएगा, ठीक है। इसलिए आपको जो भी मैं पढ़ाता हूँ ये सब एकदम एग्जैक्ट होता है आपके बोर्ड के लिए, जो आपका कमीशन होगा या जो भी आपके एनएचएम के द्वारा एग्जाम हेल्प किए जाएंगे सभी के लिए वेरी वेरी हेल्पफुल होगा। आपको एग्जैक्टली यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन मिल सकते हैं एग्जाम्स में, ठीक है, directly. Okay, thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.